Good morning student, Bharti group of college Durg. I am Bhuneswari Sahu. आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर का टॉपिक है Method Of Reduceing Corona Losses। ठीक है, हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मेथड्स देखते हैं कैसे रिड्यूस करता है कोरोना लॉसेस को। ठीक है, Method Of Reduceing Corona Losses क्या बोल रहा है इसमें, intense corona losses are absorbed at a working voltage of a 33 KV और अबव। ठीक है, क्या बोल रहा है, जो कोरोना लॉसेस जो रहता है हमारा वो ऑब्जर्व करता है जो वर्किंग वोल्टेज कितना होता है उसमें 33 केवी या तो उससे ज्यादा। ठीक है, अबव। सबसे पहला फर्स्ट मेथड है by increasing conductor size. Increase करता है किसके थ्रू, वो कंडक्टर की साइज को। ठीक है, क्या लिखा है इसमें देखिए, फर्स्ट है by increasing conductor size the voltage which corona occurs is raised and hence corona effect are considerably reduce. ठीक है, जो इंक्रीज करता है जैसे ही कंडक्टर का साइज, तो क्या करता है हमारा जो वोल्टेज जो रहता है, ठीक है, वो जैसे ही राइज होता है तो उसका इफेक्ट क्या होता है, जैसे ही इफेक्ट होगा कोरोना पे इफेक्ट होने पे क्या होता है, कंसिडर करता है और वो रिड्यूस करता है, कम करने की कोशिश करता है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट क्या बोलता है इसमें, this is a one of the reason that ACR conductors which have a large cross sectional area are used in a transmission line. ठीक है, क्या होता है, जो भी हम, this is इसका एक रीजन क्या होता है कि हम इसमें कौन सा कंडक्टर यूज करते हैं, एससीआर कंडक्टर्स। ठीक है, मैंने बहुत सारे कंडक्टर्स के बारे में आप लोगों को बताया था कौन कौन से टाइप्स के कंडक्टर हम यूज करते हैं, तो इसमें हम लोग कौन सा कंडक्टर यूज करते हैं, एससीआर कंडक्टर। ठीक है, जो क्या होता है लार्ज क्रॉस सेक्शनल एरिया हम उसको यूज करते हैं, किसके लिए लार्ज मतलब बहुत ज्यादा हमको लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन लाइन करना है तो उसके लिए हम ये, इस टाइप के जो कंडक्टर्स होते हैं उसको हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। ठीक है, ये डायग्राम के थ्रू इसने बताया है ये कैसे अपने जो क्रॉस सेक्शन एरिया जो रहता है कैसे उसको रिकवर करता है। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, थर्ड पॉइंट होता है। थर्ड पॉइंट में क्या होता है, by increasing conductor, by increasing conductor spacing. ठीक है, इसमें क्या होता है, by increasing the space between conductors are the voltage at a which corona is raised, hence corona effect can be eliminated. ठीक है, इंक्रीज करता है कैसे, अभी हमने क्या पढ़ा था बाय इंक्रीजिंग कंडक्टर साइज पे, अब बाय इंक्रीजिंग कंडक्टी, कंडक्टर स्पेसिंग। ठीक है, स्पेस पे होता है। ठीक है, इंक्रीज करता है स्पेस बिटवीन किसके बीच, कंडक्टर के वोल्टेज पे। ठीक है, which is जहाँ पे कोरोना जैसे ही क्या होता है राइज होता है तो कोरोना इफेक्ट क्या करता है उसको एलिमिनेट करता है। ठीक है, देखो ये फिगर के थ्रू है, कैसे ये फिगर में, फिगर के थ्रू इसको इसने शो किया है। ठीक है, थर्ड पॉइंट होता है आपका बाय हॉलो कंडक्टर्स। ठीक है, हॉलो कंडक्टर्स का काम क्या होता है, The idea of using the hollow conductor to have a large diameter without materially adding to its weight, ठीक है। जो भी आइडिया हम यूज करते हैं हॉलो कंडक्टर्स के लिए वो क्या होता है, लार्ज डायमीटर का होता है। इसमें विदाउट मटेरियल मतलब किसी भी तरीके का इसके वेट को इंक्रीज करने के लिए, बढ़ाने के लिए किसी भी तरीके का इसमें मटेरियल, अ, नहीं यूज किया जाता है, ठीक है, या ऐड नहीं किया जाता है इसमें, ठीक। तो उसी चीज को इसने यहाँ पे बताया। सेकंड पॉइंट क्या बोलता है, the special conductor are more effective in reducing corona, ठीक है। जो स्पेशल कंडक्टर होता है, ठीक है, वो बहुत ज्यादा क्या करता है, रिड्यूस करता है कोरोना को, ठीक है, इफेक्टिव होता है, ठीक है। जो अच्छे कंडक्टर होंगे वो काम भी अच्छा ही करेगा। अब अगर आप नॉर्मल सा कंडक्टर यूज कर दिए तो उसका वर्किंग उतना अच्छा नहीं होगा, लेकिन जितना अच्छा आपका कंडक्टर होगा वो उतना ही अच्छा क्या करेगा, रिड्यूस करने का काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद क्या लिखा है देखते हैं हम। थर्ड है design and construction of a 400 KV line made of a problem reducing corona losses more 400 KV line minimum diameter, ठीक है। क्या बोल रहा है, जो डिजाइन करते हैं हम, ठीक है, डिजाइन एंड कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, 400 केवी लाइन का, ठीक है, 400 kilo volt kilo volt line तक का हम इसको क्या करते हैं, मतलब ट्रांसमिट हो हमारा लाइन, उसके इतना हैवी कंस्ट्रक्शन के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। प्रॉब्लम होता है कि रिड्यूस करता है जैसे वो कोरोना लॉसेस, ठीक है, जैसे रिड्यूस करता है तो क्या होगा, कोई बहुत सारे लॉसेस होते हैं। कहीं भी ट्रांसमिशन लाइन हमने देखा है, जब भी ट्रांसमिट करते हैं हम लाइंस को तो क्या होता है, वहाँ पे बहुत सारे लॉसेस होते हैं, ठीक है। तो four hundred more four hundred KV line minimum diameter, उसका जो डायमीटर रहता है उसको कितना, फोर हंड्रेड केवी लाइन, उससे ज्यादा भी मिनिमम उतना रखने की कोशिश हम करते हैं, ठीक है। ये देखिए थर्ड डायग्राम में भी आपको इस टाइप का बताया है उसने, मतलब सभी का क्या है, सबसे पहले क्या था वो सर्कल था, सर्कल के बाद वो क्या हुआ थोड़ा सा चेंज हुआ, फिर ये ट्रायंगल शेप में आया, फिर उसके बाद रेक्टेंगुलर शेप में आएगा। तो इस टाइप से वो क्या होता है, कंडक्टर जो रहता है वो क्या होता है हमारा चेंज होते जाता है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट फिर क्या बोलते हैं, figure map of the electric field of 1 2 3 and 4 conductors in bundles are shown in a figure, ठीक है। क्या बोल रहा है, electric field 1 2 3 and 4 conductors are bundle. ये जो अभी मैंने चार कंडक्टर्स दिखाया है ये और जो एक कंडक्टर है ये क्या शो करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है जी। ये सारे क्या होते हैं, बंडल्स होते हैं, ठीक है। Electric field of the जो इसमें सारे क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड ही प्रोड्यूस कर रहा है ये, ठीक। Distance between the conductor of a face 45 centimetre, क्या बोल रहा है, डिस्टेंस जो रहता है वो किसके बीच होता है, कंडक्टर ऑफ फेस के बीच 45 सेंटीमीटर का होता है। इंटरफेस जो रहता है डिस्टेंस 9 से 6 मीटर का होता है, ठीक है। कितना होता है बोल रहा है, 9 से 6 मीटर का क्या होता है इनके बीच डिस्टेंस होता है। जैसे मैंने जितना भी डायग्राम बताया 45 सेंटीमीटर का क्या होता है कंडक्टर फेस होता है, और इंटरफेस डिस्टेंस जो रहता है वो कितना होता है, 9 से 6 सेंटीमीटर का होता है, ठीक है। और इसकी हाइट ऑफ सस्पेंशन कितना होता है, अबव ग्राउंड लेवल से 20 मीटर होते हैं। तो इतने सारे पैरामीटर्स आपको इसमें याद रखना पड़ेगा। अगर किसी भी कंडक्टर का ये साइज पूछता है, हाइट पूछता है तो वो कितना होता है। तो इतने सारे जो मेथड है ये सारे मेथड्स को हम यूज करके क्या कर सकते हैं, किसी भी मेथड का आ, मतलब मेथड ऑफ रिड्यूसिंग जो भी लॉसेज हो रहे हैं कोरोना लॉसेज, उसको हम क्या कर सकते हैं, पता कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको आप लोग अच्छे से करेंगे। इसमें अगर कोई और कुछ कंटेंट्स अगर आप इंक्लूड करना चाहते तो और कर सकते हैं, लेकिन बेसिकली ये सारे जो कंटेंट्स हैं वो मैटर करता है, ठीक है। Thank you class.